जातियों में कितनी आबादी है उसका पूरा पूरा ब्यौरा राज्य सरकार ने पीपल डोमेन में डाल दिया। भारतीय जनता पार्टी इसलिए नकारती है कि सब लोगों का हक मार रही थी। था तो हुआ, अरे आप तो लाचारी ब्रह्मचारी थे ना, ब्रह्मचारी की भूमिका में नहीं थे आप, लाचारी ब्रह्मचारी की भूमिका में थे, सत्ता में बने रहना चाहते थे।
आधारित गणना का रिपोर्ट जारी होने के बाद भारतीय जनता पार्टी का ये आरोप है कि रिपोर्ट जो आया है वो उसमें हेर फेर किया गया है, यह सही रिपोर्ट नहीं है। बात करेंगे RJD से। RJD के मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव हैं। आपके रिपोर्ट पर अब भाजपा का सवाल खड़ा हो गया है, कहा जा रहा है कि जो रिपोर्ट आया है वो सही नहीं है।
जाति आधारित गणना की जो रपटें कल सार्वजनिक की गई, वह भी 2 अक्टूबर गांधी बाबा की जयंती के अवसर पर। ये साइंटिफिक है, पूरी तरह से परफेक्ट है और जितनी इस बिहार की जनसंख्या है उसका भी आकलन है। हर जातियों में कितनी आबादी है उसका पूरा पूरा ब्यौरा राज्य सरकार ने पीपल डोमेन में डाल दिया। भारतीय जनता पार्टी इसलिए नकारती है कि सब लोगों का हक मार रही थी। पूरे तौर पर हक मारने में भाजपा ने जिस तरह की कसरत की है, अब उनके दिन लदने वाले हैं। ऊटेरा भी जजात की बात करता है। जजात जो होता है ना, उसका एक अलग भाग होता है और उटेरा का भाग अलग होता है। तो आजकल फड़फड़ा रहे हैं उटेरा सब। हम तो ए टू जेड की बात करते हैं। हर वर्गों का, हर जाति का, हर धर्म का सबकी गणना हुई है। और ए को छोड़ करके जेड की बात करिए, जेड को छोड़ करके ए की बात करिए तो ए टू जेड नहीं होता है। जो लोग उन्मादी प्रवृत्ति के हैं, जो संभ्रांत हैं, जो पूरे तौर पर अपने आप को दबंग मानते हैं, उन लोगों को थोड़ा सा लग रहा है कि हम कम हैं। कम हैं तो कम थे। इकतीस की जनगणना देख लीजिए, 2011 में भी जो दबे जुबान जो आंकड़े आए थे वह भी सबको पता है। दबे जुबान जो कहीं लीक हुआ था वो भी सबको पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो भाजपा तो कभी भी जाति गणना का पक्षकार रहा ही नहीं। अगर पक्षकार होता, बार बार दुहाई देता है कि हम सर पर सुनिए पूरी बात, बार बार दुहाई देती है कि भाजपा था तो हुआ।
अच्छा ठीक है,
अरे आप तो लाचारी ब्रह्मचारी थे ना, ब्रह्मचारी की भूमिका में नहीं थे आप, लाचारी ब्रह्मचारी की भूमिका में थे, सत्ता में बने रहना चाहते थे। एक तरफ बोलते थे हाँ, एक तरफ बोलते थे ना, लेकिन आपने प्रस्ताव नहीं दिया, प्रस्ताव दिया उस समय के नेता प्रतिपक्ष और वर्तमान उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने सदन के अंदर में। और दिल्ली कुछ करने की बात हम लोगों ने कहा था। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से बात हुआ और आदरणीय नीतीश कुमार जी चीज़ों को मर्म को समझते हैं। आज तो हम उनको याद करके हम लोग उनको सैल्यूट करते हैं जो हमारे बीच नहीं हैं। इस संघर्ष में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने वाले मुलायम सिंह जी, शरद जी, आदरणीय लालू प्रसाद जी आज आह्लादित हैं। उनको लगा कि लंबे संघर्ष के बाद जाति आधारित गणना की रपट जो आई है पीपुल डोबन में, सब कुछ की गिनती हो गई, जाति की गिनती नहीं हो रही थी, हो गया। भारत सरकार ने हाथ खड़ा कर दिया, पार्लियामेंट में कहा कि नहीं कराने का इरादा रखती है। उन्नीस में स्वयं बोले थे राजनाथ सिंह जब गृह मंत्री थे कि हम कराएंगे, लेकिन तो पल्ला झाड़ लिए। तो भारतीय जनता पार्टी हकमारी करना चाहती है, सत्ता के संसाधन पर एकाधिपत्य मुट्ठी भर लोग जो जमाए बैठे हैं उनका हिस्सा में कटौती होने का डर लग रहा है। अब पूरा आपने आरक्षण खा लिया, बहाली ने तो आरक्षण कहाँ, पूरे भारत सरकार में आपने सभी बहालियां बंद कर दी। नौ वर्षों में जो हालात युवाओं का हुआ है, किसानों का हुआ है,
तब आप आप आरक्षण दीजिएगा ना, उस आंकड़े के अनुसार आरक्षण दीजिएगा।
जिसकी जितनी जनसंख्या भारी उसको मिले उतना भागीदारी, हम तो इसके पैरोकार रहे।
चर्चा अभी तक कहाँ हुआ इस पर तो अभी कोई बात हुई नहीं है।
मैं तो इस बात का पक्षकार था, पक्षकार हूं और पक्षकार रहूंगा कि जिसकी जितनी जनसंख्या भारी उसको उतना मिले हिस्सेदारी।
चलिए, तो अब RJD का ये सुर है, जिसकी जितनी जनसंख्या भारी उसको इतनी भागीदारी होनी भी चाहिए। अब देखना है कि आज जब बैठक होगा, क्योंकि नौ पार्टियों की बैठक मुख्यमंत्री ने बुलाई है, तो उस पर क्या कुछ निकल कर आएगा वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। News4Nation के साथ नमस्कार।